अभी कमर दर्द के लिए आसनों का अभ्यास चल रहा है और सावधानी पूर्वक देखेंगे, सुनेंगे, सीखेंगे। अभी जो हम आसन करने जा रहे हैं उस आसन का नाम है भुजंग आसन। भुजंग मतलब होता है सांप, सरप, तो सांप जैसा अभ्यास करते हैं। और इसमें कर लीजिए, हम पेट के बल लेटे हुए हैं और दोनों हथेली को हम सीना के पास रखते हैं, ठुड्डी जमीन पर और केवनी पंजरी में सटा हुआ, और सांस को भरते हुए हम आगे से धीरे धीरे उठेंगे और नाभि जमीन में सटा हुआ रहेगा। फिर धीरे धीरे सांसों को छोड़ते हुए वापस आते हैं। फिर एक बार करते हैं, फिर धीरे धीरे वापस। यह है भुजंग आसन का ये पहला अभ्यास और इसमें कई प्रकार के अभ्यास करते हैं। फिर धीरे धीरे हम सांस को भरते हुए तिर्यक भुजंग आसन करते हैं। दाहिनी तरफ से गर्दन को घुमाते हैं, अपने पीठ को, एड़ी को देखते हैं, फिर धीरे धीरे आगे आते हैं, फिर पीछे की तरफ जाते हैं ऐसे। बहुत अच्छा। उसके बाद इसमें हम दोनों हथेलियों के हाथ सटाते हैं और सांस भरते हुए पूरा हम आगे से उठते हैं और प्रयास करते हैं कि नाभि जमीन में सटा ही रहे। तो पेट पर खिंचाव, धीरे धीरे वापस आ जाते हैं। ये कमर दर्द के लिए ऐसा अभ्यास करना है धीरे धीरे। आज जिनको पेट निकला हुआ है तो इसी अभ्यास को फास्ट करेंगे ऐसे, तनी भुभुनास बचा के, न तना धुन मारे में भुवन फूट जाए। ऐसे
पाँच दस सपाटा मारा ना।
पेट वाले के लिए थोड़ा सा बीच में विश्राम भी ऐसे कर सकते हैं। अब विश्राम करने के बाद पुनः आप अगले अभ्यास को कर सकते हैं, ठीक है। तो ये अभ्यास नियमित रूप से करेंगे तो कमर दर्द के लिए इससे बढ़कर के दुनिया में कोई दवा नहीं है।